प्रेंड्स सुबा हो चुकी है सुबा के साथ बजने वाले और यहां इस तरीगी के लोकेशन में हमने रात को जहां नाइट स्टे की आप देख सकते हैं कितना खुल सुरत नजारा यहां एरले इन दे मॉर्निंग सुबा दुबारा वापस हमारा ट्रैक यहां से शुरू होता है ओपर पहाड़ों के और जहां में रात को कैमरा लगाए हैं तो यह है निलहाला बोलते हैं इस जगह को यह पुछी जगह दोस्तों अब हम वापस चल दिये थे अपनी मन्जिल की तरफ जहां पर हमने रात को अपने नाइट विजिन कैमरास सेट कर रखे थे लेकिन सुबा की रोशनी में यहां का नजारा बहुत ही खुब सुरूत था यहां की यह दर्या यहां के यह पेड नहाई थी लाजवाब थे करीबन दो से तीन गंटे के सफर के बाद हम जा पहुंचे अपनी लोकेशन पर जहां हमने नाइट विजिन कैमरास सेट कर रखे थे यहां पहुंचते पहुंचते हम बहुत ज्यादा थक चुके थे और बहुत ज्यादा भूप भी लग चुकी थी अब हम खाना बनाने के लिए कुछ लकडियों का इंतजाम कर रहे थे हमने अब कुछ लक्णियां वगेरा कठी करके खाना बनाने के लिए प्रिप्रेशन शुरू कर दी यहां के यह खुबसूरत जंगल यह बर्फीली पहाड़ियां और यहां के यह ठंडी हवाएं लेकिन यहां का नजारा जितना ही खुबसूरत था उतना ही खतरनाग भी क्योंकि यहां आग जलाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा था कैसे भी करके मेरे दोस्त ने यहां पर आग जलाई अब हम खाना तयार करने में जुट गए क्योंकि सुबा से हमने कुछ भी निकाय था और हमारी पेट में चूहें दोड़ रहे थे अब हम चाहते थे कि जल्द से जल्द खाना तयार हो जाएं और हम अपने चूहों को कुछ देर के लिए शान्त कर सके अब हम ये भी बूल गए थे कि हमने कुछ वाइड लैप को भी अपने कैमराज में कैपचर कर रखा है यहाँ पर हमारा लजीज खाना तयार हो गया था बस अब खाने की देरी थी उससे पहले हमने सुच चदो कैमराज में चेक करते हैं कि क्या कैप्चर हुआ है यहां पर आप चामरा को चेक करेंगी कि इसमें क्या क्या करेंगी आप यह लोट रहें वापस गर की यह तरफ यहीं पर हमारा आज का यह दूसरा एपिसोड खत्म होता है उम्हेद है आप सब लोग ने इंजॉआई किया वीडियो को वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेय कर जुरू करें लाइक और कमेंट देकर हमें मौटिवेट करें अलाहाफिज टेक यह बाइबाए